नमस्कार साथियों, मैं मनोज स्वराजी स्वागत करता हूं आपका Mini Sansad के मंच पर। हम हैं Jantar mantar। Jantar mantar पर एक आवाज़ उठ रही है जो बड़े जोर से उठ रही है। देश में जो कम्युनल हारमोनी खराब हो रही है, जिस तरीके से सड़कों पर लोग निकल रहे हैं और नारेबाजी कर रहे हैं, कहीं-कहीं ये भीड़ हजूम में निकलती है और सीधे-सीधे किसी को कत्ल कर देने की बात करती है, किसी का गला उड़ा देने की बात करती है। हिन्दू समाज के लिए देवी देवताओं का अपमान होता है और बहुत सारे हिन्दू समाज के साथ अत्याचार हो रहे हैं। इसी विषय पर आज ये धरना प्रदर्शन है। आइए इनसे ही पूछते हैं कि ये क्या कहना चाहते हैं। और आजकल हैदराबाद का मामला भी बहुत काफ़ी चल रहा है, टी राजा वाला जो उन्होंने बयान दिया है उसके उनको पुलिस ने गिरफ्तार किया, फिर वो छूट गए, उसके बाद फिर से गिरफ्तारी हुई। तो इसी सब प्रकरण पर बात करेंगे और इन्हीं से पूछते हैं। आचार्य जी, आपने जैसे लिखा है हिंदुत्व विरोधी आवाज अब नहीं सहेगा।
जो उदयपुर की घटना हुई, जो अमरावती की घटना हुई, वो कौन सा हिंदुत्व था? जिन्होंने की वो किस विचारधारा के लोग थे?
उदय, उदयपुर में जो घटना हुई वो उसकी विषय में थोड़ा सा बताइए कि उसमें किस तरीके से क्या दिक-, उदयपुर की घटना हुई जो कन्हैया कुमार वाली बता रहे हैं आप, लेकिन उसके साथ साथ एक और जालोर में भी घटना हुई थी जिसमें एक बच्चे को पीट पीट के मार दिया। तो उसको भी बहुत सारी ऐसी घटनाएं हो रही हैं देश के अंदर, हिंसा तो हो ही रही है हर जगह। तो उसमें क्या अलग-अलग तरह की शक्तियाँ नहीं उठ गई हैं या फिर सब चीज़ें आप ए, कुछ सिलेक्टिव चीज़ें ही करेंगे?
देखिए, जो उदयपुर और अमरावती की जो घटना हुई, उदयपुर की घटना 28 जून को हुई थी और 30 जून को हमने माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को अपने रक्त से एक पत्र लिखा था कि हिंदुत्व विरोधी और देश विरोधी जो भी घटनाएं हैं उनको रोकने के लिए कोई ठोस कानून बनाया जाए। उसके बाद 30 जून के बाद 2 जुलाई को हमको खुद स्वयं को वही सब धमकियां मिली और जो आजकल उनका जो नारा चल रहा है, हम उसको
गुस्ताख नबी की एक सजा सरतन से जुदा, यही, यही नारे की बात कर रहे हैं आप?
जी, उसमें मथुरा पुलिस द्वारा एफआईआर की गई। 2 जुलाई को हमको धमकी मिली और कई राजनेताओं को बम से उड़ाने की धमकी इस एफआईआर में दर्ज है, उसकी कॉल रिकॉर्डिंग है, उसका ऑडियो और वीडियो मैसेज है, जिस पर कि मथुरा पुलिस ने सजगता दिखाते हुए मुकदमा दर्ज किया गया और उस अपराधी को, उस आतंकवादी को मथुरा पुलिस ने मथुरा के, जो कि बंगलौर से चलकर मथुरा रेलवे स्टेशन के पास से उसको गिरफ्तार किया और जेल भेज दिया। अगर मथुरा पुलिस की सजगता ना होती तो हमको, हमारे साथ भी वही होता।
हम इतने सजग हैं, हमारी मंत्र शक्ति उतनी तेज है और मथुरा पुलिस क्योंकि कान्हा की नगरी है, वहाँ की पुलिस भी उतनी सजग है कि हमको तो बचा लिया। तो वैसे ही देश में और कितने लोगों का गला काटा जाएगा और पुलिस की सजगता ना रही होती तो आज हम जिंदा ना होते। तो हम हमारा स्वयं का दर्द है, ऐसा नहीं हम कोई राजनीतिक यहाँ पर स्टंट लेने आए हैं, ये बिल्कुल नहीं है। ये सभी जो है इसको अपने दिमाग से निकाल दें कि हम राजनीतिक स्टंट के लिए आ गए हैं। राज
हैदराबाद की जो अभी सारा प्रकरण चल रहा है जिसमें टी राजा को गिरफ्तार करते हैं फिर छोड़ देते हैं, क्या उन्होंने जो बयान दिया था, बेशक नाम नहीं लिया उन्होंने नबी का, लेकिन जिस तरह से बयान दिया था उससे आप सहमत लगते हैं कि इस तरह के बयान होने चाहिए?
देखिए, ये आज हैदराबाद की घटना को उठाया जा रहा है या नुपुर शर्मा की घटना को उठाया जा रहा है। इनका एक जाकिर नायक है, वो पूरा आतंकवादी है, उसने हमारे हिंदू देवी देवताओं की जो धज्जियाँ उड़ाई हैं वो सहन करने योग्य नहीं है। लेकिन हिंदू चुप रहा। लेकिन आज हम क्यों चुप रहे हैं? हम इस भारत की रक्षा, भारतीय संस्कृति की रक्षा के लिए हमारा जन्म हुआ है, सनातन धर्म के लिए हमारा जन्म हुआ है, तो हम अपना कार्य संवैधानिक तौर तरीके जरूर इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन
मतलब आपका कहने का मतलब जैसे को तैसे वाली पॉलिसी पे आप लोग बात करेंगे कि संविधान के दायरे में बात करेंगे, क्योंकि जैसे पे तैसा करेंगे तो अगर कोई गलत बोल रहा है, कोई गाली दे रहा है, कोई हमारे को अपमान कर रहा है, तो फिर उसको उसी की भाषा में आप उत्तर देने की बात तो नहीं कर रहे हैं।
देखिए, मैंने कहा ना कि हम साधु संत हैं, धर्म के रक्षक हैं, लेकिन क्योंकि हमारा जन्म संवैधानिक दौर में हुआ है तो हम संवैधानिक सारी प्रक्रिया अपनाएंगे। इसीलिए यहाँ आज नियमानुसार हम धरने पर बैठे हुए हैं। हमें इस यहाँ इस प्रक्रिया तक पहुँचने के लिए भी हमें दो तीन दिन लगे हैं और बहुत सारे नियमों का। अभी हमारे साथ कम से कम नहीं तो कई हज़ार नागा साधु यहाँ बैठे होते, क्योंकि नागा साधु की परंपरा के अनुरूप बिना त्रिशूल के वो कहीं भी कहीं नहीं जा सकते हैं। तो इसलिए यहाँ का नियम है, सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन है कि यहाँ पर आप किसी भी डंडा तक भी नहीं ले जा सकते। इसीलिए हम अकेले यहाँ, क्योंकि हमें आवाज़ उठानी है, इसलिए हम स्वयं यहाँ अपना त्रिशूल छोड़कर आए हैं और अपनी आवाज़ को आगे।
की पॉइंट क्या है आपकी? जैसे आप जो यहाँ पे बैठे हुए हैं, ये तो एक कॉमन सब्जेक्ट हो गया कि हिंदुत्व विरोधी आवाज़ को अब नहीं सहेगा हिन्दू समाज। आपकी मुख्य मांग है जो आप सरकार से चाहते हैं, जो ज्ञापन देना चाहते हैं प्रधानमंत्री, वो अभी क्या मुख्य बिंदुवार तरीके से बताइए कि जिसको तो तुरंत ही सरकार को अमल में लाना चाहिए, ऐसी कुछ मांगे हों तो।
देखिए, सबसे पहले तो ये है क्योंकि सरकार को पूरा देश देखना है और विशेष किसी धर्म के लिए सरकार काम नहीं कर रही है, क्योंकि ये वोट सभी लोग देते हैं। तो हम धर्म से बढ़कर राजनीति पर अगर चर्चा करें तो आपस में एक दूसरे को ना जोड़ा जाए। भविष्य में ना धर्म की राजनीति हो, ना राजनीति पर धर्म हो। इसलिए अगर राजनीतिक बात करेंगे तो वो सरकार को देखना है क्या है, मांग हर जगह से उठती है और हमारी मांग अभी हम ज्ञापन देंगे तो उसमें जो मांगे हैं वो सरकार किस तरीके से उनका, उनको देखती है, वो सरकार का विषय होगा। आवाज़ उठाने का हक है हमारा, हम आवाज़ उठा रहे हैं और संवैधानिक तरीके से हम यहाँ बैठे हुए हैं और अपना धरना पूरा पूर्ण करके हम सरकार को ज्ञापन देंगे।
देश की जनता को क्या संदेश देना चाहेंगे आप?
देश की जनता को यही संदेश देंगे कि थोड़ा इतिहास को भी देख ले, और इतिहास यही है कि अगर बहुत ज़्यादा नहीं, पाँच हज़ार वर्ष पहले अगर हम महाभारत की बात करते हैं तो उस टाइम पर युधिष्ठिर का नाम युधिष्ठिर शर्मा नहीं था, मात्र युधिष्ठिर बोलते थे। अर्जुन का नाम अर्जुन सिंह नहीं था, दुर्योधन का नाम दुर्योधन श्रीवास्तव नहीं था, सिर्फ नाम से जाना जाता था।
बहुत गहरी बात कर रहे हैं आप, जाति के विरोधी हैं इसका मतलब।
मैं जाति का विरोध नहीं हूँ। अगर देखिए, अगर ऐसी आपने जो सवाल किया उसका जवाब अगर गहराई में ही देना होगा, क्योंकि आज से पाँच हज़ार वर्ष पूर्व का जो इतिहास था उस टाइम किसी नाम के आगे कोई सरनेम नहीं लिखता।
वो तो वर्ण व्यवस्था थी कि जाति जाति व्यवस्था थी उस समय।
देखिए, उस इस टाइम में बहुत लंबा हो जाएगा अगर उस विषय में चर्चा करूंगा। मैं सिर्फ इशारा करना चाहूँगा कि इतिहास भी कभी कभी उठा के देख लेना चाहिए कि उस टाइम पे कुछ नहीं हुआ करता था, सब एक थे। क्या रहा था, क्या तौर तरीके थे, क्या उस दौर का माहौल था। आज अगर हम बात करें तो चालीस से देश ज़्यादा देश तो ऐसे ही हैं, वो सिर्फ जी ओ डी गॉड को मानते हैं, तब भी वो ऐसा नहीं है उनके यहाँ पे तरक्की नहीं हो रही है, क्योंकि ईश्वर तो एक है। भगवान शब्द से ही पांचों तत्वों की जब उत्पत्ति हुई है, भैंसे भूमि, गैसे गगन, नैसे नीर, आसे अग्नि, तो जब भगवान शब्द से ही पांचों तत्वों की उत्पत्ति हुई है और जो मनुष्य शरीर है वो भी पांचों तत्वों से बना हुआ है, तो हम यहाँ के, तो देखिए यहाँ ये चर्चा का विषय नहीं है। चर्चा का विषय ये है कि आज संवैधानिक दौर में किसी भी मानवतावादी विचारधारा के हम विरोधी हैं कि किसी भी मानव, क्योंकि इंसानियत पहले है।
नहीं, आपने अभी शायद सेंटेंस गलत हो गया, मैं उसको करेक्ट करना। मानवतावादी विचारधारा के विरोधी तो हो ही नहीं सकते आप, मतलब समर्थन
हम मानवतावादी जो विरोधी हैं हम उनका, हम उनके विरोधी हैं।
उनके विरोधी।
हमने कहा मानवतावादी विरोधी जो विचारधारा है हम उसके विरोधी हैं।
ओके।
जी।